आज हम पालक के पराटे बनाएंगे जो बहुत हेल्दी और टेस्टी बनते हैं ये बहुत सौफ्ट है आप ज़रूर ट्राय करें अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगे तो सब्सक्राइब एं लाइक ज़रूर करें पालक के पराटे बनाने के लिए सबसे पहले हमें पालक को अच्छे से बॉइल करना है इस तरह से हम पालक को अच्छे से बॉइल कर लेंगे लगबक 10 मिनित लगेंगे पालक को अच्छे से बॉइल होने के लिए उसके बाद हम पानी अलग से निकाल लेंगे इस तरह से चौप कर लेंगे पालक को उसके बाद हम दो कप गीऊ का आटा लेंगे उसमें चौप किया हुआ पालक डालेंगे इस तरह से उसके बाद सारे मसाले लेंगे एक एक करके सबसे पहले हमने टेस्ट के लिए अचार का मसाला लिया है उसमें थोड़ा सा ओयल डाला है, उसके बाद हमने रेड मीट पाउडर डाला है, वन टेबल इस्पून, वन टेबल इस्पून हमने धनिया पाउडर डाला है, वन टेबल इस्पून हमने जीरा डाला है, स्वादा नूसार हमने नमक डाला है, थोड़ी सी हल्दी डालिये, और बहुत ही अच्छा टेस्ट आने के लिए हमने अजवाइन डाली है और अच्छे से आटा लगा लिया है इस तरह से हमारा आटा लग के लिए रेडी है अब हम पराटे बनाएंगे बीच में और साइड में अच्छे से ओईल लगा लेंगे हम और बेल लेंगे पराटे को इस तरह से अच्छे से बेल लिया है हमने पराटा अब हम इसको सेक लेंगे एक साइड थोड़ा सा पकने के बाद हम पलट के ओईल लगाएंगे हलका हलका दें पलटेंगे आप देख सकते हैं और दूसरी साइड भी ओईल लगा के अच्छे से पका लेंगे इसी प्रोसेस के साथ हम सारे पराटे बना लेंगे यह हमारे पराटे बनके रेडी हैं आप इनको किसी के भी साथ सर्व कर सकते हैं जैसे अचार दही सोंस टोमेटो केचप किसी के भी साथ इस तरह से हमने सव किया है आपको हमारी रेसिपी अच्छे लगे हैं तो आपको किया हम तो आपको घुआ अच्छे पराटे वागे हैं तो झाल झाल